नमस्कार दोस्तों, HRI NEWS पर आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है। सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार सामने निकल के आ रहे हैं, जहां पर एक एक करके चलेंगे तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार आप तक आगे इसी वीडियो के माध्यम से पहुंचाएंगे, इसलिए लगातार हमारे साथ आगे इसी वीडियो में बने रहिएगा। तो वहीं दोस्तों, खबरों की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा। और अगर आप लोगों को आगे ये वीडियो पसंद आए तो एक प्यार भरा लाइक वीडियो को जरूर कीजिएगा। दरअसल दोस्तों, पहली बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, congress पूछेगी अडानी मामले पर पीएम मोदी से रोज तीन सवाल। पहले सवाल में कहा, आप बताएं कि आप अडानी के हैं कौन। खबर आप लोगों को बताते चलें, अडानी मामले पर यूं तो अभी तक वित्त मंत्री, आरबीआई, सेबी और वित्त मंत्रालय ने गोलमोल जवाब दिए हैं, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पूरे मामले पर संदिग्ध खामोशी लगातार बनाई हुई है। इसी मामले को सामने रखते हुए congress ने ऐलान किया है कि वह प्रधानमंत्री से अडानी के मामले पर रोज तीन सवाल पूछेगी। congress के नेता जयराम रमेश ने एक बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने तीन सवालों वाला एक पत्र प्रधानमंत्री को यहां पर संबोधित किया है। सवालों की कड़ी में congress ने पूछा है कि आपके बयानों के मद्देनजर आपकी खामोशी में यह सवाल लाजमी है कि आप बताएं कि आप अडानी के हैं कौन। और इसके साथ ही आप लोगों को यह भी बताते चलें, congress ने अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर एक ट्विटर पोल भी शुरू किया है, जिसमें लोगों से पूछा गया है कि क्या पीएम अपने दोस्त अडानी के खिलाफ धोखाधड़ी के आरोपों की जांच करवाएंगे, और इसमें ऑप्शन दिया गया है हाँ और नहीं। और यहां पर आंकड़े काफी चौंकाने वाले हैं, हजारों लोगों ने यहां पर नहीं का ऑप्शन क्लिक किया है, यानी कि उन्होंने नहीं पर अपनी राय व्यक्त की है। उनका मानना है कि पीएम मोदी अपने दोस्त अडानी के खिलाफ कोई भी जांच नहीं करवाने वाले हैं। और इस पूरे मामले पर आप लोगों की क्या कुछ राय है, आप लोग भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। दोस्तों, एक और अपडेट की तरफ चलते हैं। बंगाल में भाजपा को लगा है बड़ा झटका, विधायक सुमन कांजीलाल टीएमसी में हुए हैं शामिल। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल बीजेपी को करारा झटका लगा है। बीजेपी के अलीपुरद्वार के विधायक सुमन कांजीलाल टीएमसी में शामिल हो गए हैं। टीएमसी के राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी की उपस्थिति में बीजेपी के विधायक यहां पर टीएमसी में शामिल हुए। पूरे मामले पर टीएमसी की ओर से एक ट्वीट भी किया गया है। टीएमसी का कहना है कि एक और बंगाल बीजेपी के विधायक को इस सच्चाई का एहसास हो गया है कि भाजपा का लोगों की सेवा करने का कोई इरादा नहीं है, इसलिए यहां पर बीजेपी के विधायक सुमन कांजीलाल आज यहां पर राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी की उपस्थिति में टीएमसी के परिवार में शामिल हो गए हैं। ये यहां पर अपडेट सामने निकल के आई है। एक और बड़ी खबर बताते चलें, पीड़ितों की आवाज खामोश कर रही है मोदी सरकार। बीबीसी डॉक्यूमेंट्री को बैन किए जाने के खिलाफ 500 वैज्ञानिकों और शिक्षाविदों ने खोला है मोर्चा। अपडेट आप लोगों को बताते चलें, 500 से भी अधिक भारतीय वैज्ञानिकों और शिक्षाविदों के एक समूह ने बीबीसी की documentary India the Modi question की सेंसरशिप पर निशाना साधा है। उन्होंने सरकार के फैसले को भारतीयों के अधिकारों का खुले तौर पर उल्लंघन बताया है। साझा बयान में कहा गया है कि भारत सरकार ने सोशल मीडिया से डॉक्यूमेंट्री को इस बहाने हटा दिया है कि यह भारत की संप्रभुता और अखंडता को कम कर रहा है, लेकिन यह बिल्कुल भी सही नहीं है। बयान में कहा गया है कि डॉक्यूमेंट्री में कुछ ऐसा या कुछ ऐसा नया नहीं है जिसके कारण उस पर बैन लगाया गया है। दरअसल दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंचा है और सुप्रीम कोर्ट ने पूरे मामले पर केंद्र सरकार से रिपोर्ट भी तलब कर ली है। इस बीच एक और बड़ी खबर बताते चलें, 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर। महाराष्ट्र के नांदेड़ में बीआरएस की मेगा रैली हुई है। सीएम केसीआर बोले, देश में बस भाषण दिया जा रहा है, किसानों पर कोई भी ध्यान नहीं। खबर आप लोगों को बताते चलें, भारतीय राष्ट्र समिति यानी कि बीआरएस ने महाराष्ट्र के नांदेड़ में एक बड़ी रैली की है। पार्टी के चीफ और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर के हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि देश में आज़ादी के इतने साल बाद भी लोगों को पानी नहीं मिल रहा है, ना पीने के लिए ना सिंचाई के लिए। इतनी सरकार आई गई, उन्होंने आखिर क्या किया। सीएम ने आगे कहा है कि महाराष्ट्र में इतने किसान आत्महत्या करते हैं, इससे मुझे बहुत दुख होता है। ये कहना है सीएम केसीआर का। सीएम केसीआर ने आगे कहा है कि अब की बार किसान सरकार, अब हमें राष्ट्रीय स्तर पर जाना है, अब एक बड़ा परिवर्तन चाहिए। कई लोग आते हैं और लंबा लंबा भाषण देकर के चले जाते हैं, मन की बात करके चले जाते हैं। 75 साल बाद भी देश को पानी बिजली नहीं मिल रहा है, खाली देश में भाषण चल रहा है, किसान पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है। ये यहाँ पर बयान आया है मेगा रैली के दौरान सीएम केसीआर की तरफ से और जबरदस्त तरीके से उन्होंने केंद्र सरकार को घेरा है। एक और बड़ी खबर की तरफ बढ़ते हैं। पंजाब से खबर आ रही है, पंजाब congress के अध्यक्ष ने की है नवजोत सिंह सिद्धू की रिहाई की अपील। कहा, न्याय के मामले में ना हो दलगत राजनीति। अपडेट बताते चलें, पंजाब congress के अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग ने मुख्यमंत्री भगवंत मान से congress के नेता नवजोत सिंह सिद्धू की जल्द रिहाई पर विचार करने का आग्रह किया है। उन्होंने यह अपील पंजाब की कैबिनेट के द्वारा जेलों में सजा काट रहे पाँच कैदियों को विशेष छूट देने के प्रस्ताव को मंजूरी देने के बाद यहां पर आई है।
गौरतलब है कि पिछले दिनों कयास लगाए जा रहे थे कि सिद्धू को गणतंत्र दिवस पर विशेष छूट दी जा सकती है, लेकिन उनकी रिहाई नहीं हो सकी। इसके लिए congress पार्टी ने सीधे तौर पर आम आदमी पार्टी की सरकार पर निशाना साधा था और यहां पर दलगत राजनीति करने का आरोप लगाया। इस बीच एक और बड़ी खबर आ रही है सामने। महाराष्ट्र से खबर आ रही है, मुख्यमंत्री शिंदे को आदित्य ठाकरे की खुली चुनौती, कहा अपनी सीट से इस्तीफा देकर के मेरे खिलाफ वर्ली से लड़ें विधानसभा का चुनाव। खबर आप लोगों को बताते चलें, शिवसेना उद्धव गुट के नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री आदित्य ठाकरे ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे पर जोरदार हमला बोला है। आदित्य ठाकरे ने सीएम शिंदे को अपने खिलाफ विधानसभा चुनाव लड़ने की चुनौती दी है और इतना ही नहीं, आदित्य ठाकरे ने एकनाथ शिंदे को असंवैधानिक मुख्यमंत्री करार दिया है। आदित्य ठाकरे ने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि मैंने असंवैधानिक मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे को मेरे खिलाफ विधानसभा चुनाव लड़ने की खुली चुनौती दी है। मैं अपनी सीट से इस्तीफा दे दूंगा और उन्हें अपनी सीट से इस्तीफा दे देना चाहिए और उन्हें मेरे खिलाफ वर्ली से चुनाव लड़ना चाहिए। इसके साथ ही अगली अपडेट आ रही है त्रिपुरा विधानसभा चुनाव से, जहां पर हिमाचल के जैसा ही बुरा हाल भाजपा का हो सकता है। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव में भी बागी उम्मीदवारों ने खड़ी की है बड़ी परेशानी। विद्रोह रोकने की कोशिश में लगातार जुटी है भाजपा। त्रिपुरा में कई निर्वाचन क्षेत्रों में आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर के काफ़ी उथल-पुथल मची हुई है। उम्मीदवारों को लेकर के बीजेपी में इन दिनों काफ़ी विद्रोह का सामना करना पड़ रहा है। बीजेपी ने नए उम्मीदवारों के लिए कई पुराने उम्मीदवारों को लिस्ट में शामिल नहीं किया है। कई लोगों की टिकट भी काटी गई है। ऐसे ही तमाम विधायक हैं जो यहां पर सीधे तौर पर अब बगावत पर उतर आए हैं। जिन नेताओं को भाजपा ने टिकट नहीं दिया है वह अब निर्दलीय प्रत्याशी के तौर पर मैदान में उतरने जा रहे हैं। और ऐसा ही हाल यहां पर हिमाचल प्रदेश के विधानसभा चुनाव में भी देखने को मिला, जिसके कारण राज्य के अंदर भाजपा की करारी हार हुई और बीजेपी के ही बागियों ने पूरी तरह से भाजपा का गेम बिगाड़ दिया था हिमाचल के चुनाव में। और अब वैसे ही हालात त्रिपुरा के अंदर भी बनते हुए नजर आ रहे हैं। तो वहीं एक और बड़ी खबर आ रही है, कर्नाटक में चुनाव से पहले सिद्धारमैया ने चला है रिटायरमेंट का दांव, कहा ये मेरा आखिरी चुनाव। अपडेट बताते चलें, कर्नाटक में विधानसभा चुनाव से ऐन पहले विपक्ष के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने रिटायरमेंट वाला दांव चल दिया है। उन्होंने कहा है कि आने वाला चुनाव उनका आखिरी चुनाव होगा। कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया ने कहा है कि वह रिटायरमेंट लेने के बाद भी राजनीति में अपना कार्यकाल जारी रखेंगे।
ये यहाँ पर दोस्तों इस समय की आज की तमाम बेहद बड़ी खबरें, मुख्य समाचार थे जो हमने आप लोगों तक पहुंचाए। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो तो अभी इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में, ताकि आप सभी के दोस्त भी मुख्य समाचारों को जान सकें। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद।